तो हलो दोस्तों कैसे आप लोग आपका स्वागत है हमारे इस गेमिंग चैनल पर दोस्तों आज का वीडियो काफी कमाल का होने वाला है आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो बंकर आने वाला है ठीक है 0.15.0 में जो बंकर आने वाला है उसमें क्या खासियत है अगर आप उसको पानी में लेके जाएंगे और आप उसमें बैठे रहेंगे तो आपकी हालत क्या होगी अगर आप उसमें फायर करेंगे तो कितने बुलट में जो आपका टैंक है जो आएगा टैंक वह जलेगा ठीक है तो चलिए इस कमाल की वीडियो को सुरू करते हैं लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ प्लीज यार इस वीडियो को लाइक कर देना, सेर कर देना और आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि आगे भी आपको इसी तरह की कमाल कमाल की वीडियो मिलने वाली है तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो आप ये वीडियो देख रहे हैं सुप गेमर से लिया गया है तो उनके चैनल का लिंक मिल जागा वीडियो के डिस्क्रिप्सर में आप जाके वहाँ से उनके चैनल पर विजिट कर सकते हैं ठीके और हाँ मैं आपको बता दूँ कि ये जो वीडियो मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये चाइनीज के बीटा वर्जन यानी 0.15.0 में है अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको यूटूब पे सर्च कर लेना बहुत सारे लोग बहुत सारे वीडियो बना के रखे हैं तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो यार कमेंट करके बता देना मैं आपको बता दूँगा आप जो पबजी का चाइनीज वर्जन उसको आप कैसे डाउनलोड करेंगे बीटा वाला ठीक है तो आप देख सकते हैं कि मैं जोन के बाहर हूँ तो चलिए मैं फ्लेर चला देता हूँ क्योंकि अगर जोन के बाहर राओंगा तभी बंकर आएगा ठीक है तो दोश्तों आप देख सकते हैं कि फाइनली बंकर आ चुका है और मैं इसमें बैठ जाता हूँ आप देख सकते हैं कि यह bunker कितना कमाल का दिख रहा है ठीक है इसके उपर एक अंटीना सा बना हुआ है यह क्या है पथा नहीं यार अंटीना सा बना हुआ है ठीक है में कमाल की बाद है जो आपका जून है ना जो उसका कलर है बहुत ही कमाल का दिखेगा अभी आपको आगे समझ में आ जाएगा आप देख सकते हैं कि यह इसके अंदर वाला भाग है मतलब आप इसके अंदर का भी भाग देख सकते हैं आप देख सकते हैं आप बंकर के अंदर और बंकर के बाहर का view ले सकते हैं ठीक है तो चलिए मैं इसको पानी में लेके चलता हूँ तो आप देख सकते हैं कि जैसे यह पानी में गया इसके आगे कुछ निकला ठीक है इसके आगे कुछ निकला और यह बंकर पानी में तैरने लगा ठीक है आप देख सकते हैं जो बंकर पानी में तहरा है तो आप देख सकते हैं कि बंकर के अंदर पानी नहीं आ रहा है मतलब काफी सेफ बंकर है तो आप इसको पानी में आराम से ड्राइब कर सकते हैं अगर आपके पास नाव नहीं है तो कोई बात नहीं आ रहा आप इस बंकर की मदद से इस साइड से उस साइड बहुत ही आराम से जा सकते हैं ठीक है अब चलिए दोस्तों जरा हम टेस्ट करते हैं अगर हम इसके टायर कूपर फायर करेंगे तो जो इसका टायर है पंचर होगा कि नहीं क्योंकि यार जो सारे एनमी होते हैं सबसे पहले टायर ही पंचर करते हैं ठीक है तो आप देख सकते ह कि मैं कितना fire कर रहा हूं लेकिन पंचर तो नहीं हो रहा है इसका मतलब यह पंचर नहीं होगा ठीक है आप देख सकते हैं तो हमने पूरा 47 बुलट इसके टायर में डाल दिया लेकिन इसका टायर फूटा नहीं ठीक है तो अब चलिए हम इसके body पे सहिताली बुलट मार के देखते हैं कि भाई यह फूटा या नहीं फूटा ठीक है तो आप देख सकते हैं कि फाइनली 47 बुलट में यह जो जलने लगा है अगर हम फिर fire करते हैं तो आप देख सकते हैं मतलब अगर आप इसको फोड़ना चाहते हैं अगर आप इसको तोड़ना कोई तो गाड़ी लेके आया है ठीक है किदर गया किदर गया तो यह बाइक लेके डॉल रहा है ठीक है लगता यह भी आना चाहता इसमें आप देख सकते हैं कि बाइक लेके डॉल रहा है ठीक है तो फाइनली मैं इस पे फायर करता हूं देखता हूं क्या होता है आप देख सक जोन है उसका कलर कितना कमाल का आप देख सकते हैं मतलब बहुत ही जबर्दस तो एनमी हमारे उपर फायर कर रहा है और हम इसको उपर चड़ाने की कोशिज करते हैं अरे यार यार ये तो बैट गया अंदर अब सामने एक एनमी दिखा चली हम इसको कुचल देते हैं तो फाइ रेट रेट कलर में सो कर रहा है जोन और अगर आप देखेंगे तो जो जोन है रेट कलर में बना हुआ है जो काफी कमाल का दिख रहा है आप देख सकते हैं कि उपर की साइड में मतलब कता ही कमाल का जोन है ठीक है यह देखने में काफी इंट्रेस्टिंग और काफी अमेज थे यार तो हमने उसको छोड़ दिया जाने तो हम आगे चलते हैं ठीक है तो यहां से मैं बंकर को जंप करवा देता हूँ देखता हूँ डूपता है या नहीं डूपता है ठीक है तो भाई साब जंप ओहो यह तो नहीं डूपा यार आप देख सकते हैं कि यह उपर आ चुगा है ठीक है अब हम इसको पानी में बहुत ही आसानी से ड्राइब कर सकते हैं ठीक है तो आप देख सकते हैं कि जो एनमी है अंदर बाहर कर रहा है लेकिन अगर आप ध्यान नेगे तो आप देख सकते हैं कि बंकर के आगे कुछ लगा हुआ है अगर आप पानी में जाएंगे तो वह बहार आजाता है अगर आप पानी से निकलेंगे तो वह अंदर चला जाता है यानि कि मतलब उसी से आपका जो बंकर है तैड़ता है पानी में ठीक है तो हम बंकर पर फायर करते हैं देखते हैं भाई जलता है कि ने जलता है लेकिन यह बंकर काफी मजबूत है ओहो एनमी भी चला गया ठीक है आप देख सकते हैं कि एनमी चला गया तो फाइनल दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में ही बताने वाला था कि भाई बंकर आने वाला है अगर वा आएगा तो आप उसको पंचर कर पाएंगे की नहीं वा पानी में चलेगा की नहीं अगर आप कितना बुलट मारेंगे तो वा जल जाएगा यही समय आपको बताने वाला था तो दोस्तों क्या आप इस अबडेट में खेलना चाहते हैं अगर हाँ तो प्लीज यार कमेंट करना और एक लाइक जरू करना और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना क्योंकि आगे भी आपको इसी तरह की कमाल कमाल की वीडियो मिलने वाली है आपने हमारे वीडियो को यहां तक देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत जिल से धन्यवाद